प्यारे दोस्तों, शांतिपूर्ण समाधान ही हमारे दुनिया के लिए सबसे उत्तम उपाय है। नरेंद्र मोदी जी, xi Jinping राष्ट्र प्रमुख मिलेंगे और सच्चे दिल से शांति की भाषा समझेंगे। हम सभी लोग क्षणभंगुर हैं इस पृथ्वी पर। इस पृथ्वी पर विभिन्न राष्ट्रों ने अपने अपने जगह को अपने हिसाब से सुरक्षित रखा है। अब उसकी जो सीमाएँ हैं उसका सम्मान होनी चाहिए। विस्तारवाद की नीति से हम कभी भी शांति कायम नहीं करेंगे। हमारा महान भारतवर्ष कभी भी किसी के ऊपर हमला नहीं किया और न किसी के निजी मामले में हस्तक्षेप किया और न किसी सरजमीन पर जाके कब्जा करने की कोशिश की है। दुर्भाग्य है कि xi Jinping बिल्कुल दीवानगी में सब देशों के साथ, सब राष्ट्रों के साथ दुश्मनी मोल ली है। चौदह के साथ तो इनके सीमाएँ हैं, लेकिन बाईस बाईस राष्ट्र हैं जिससे इन्होंने दुश्मनी ली है। तो मैं निवेदन करता हूँ कि दिमाग थोड़ा शांत कर लीजिए, मरेंगे बहुत जल्दी हम सभी। इसीलिए अपने आने वाली पीढ़ी के लिए जो बर्बादी होगी, वर्ल्ड वार थ्री के बाद एटॉमिक बम गिरेंगे, ये बंदूक छुरे चाकू की लड़ाई नहीं होगी। ये लड़ाई होगी तो इतनी दुश्मनी बढ़ जाएगी कि जिसके पास जितना एटॉमिक बम है सब एक दूसरे के ऊपर झोंक देगा, और उसमें xi jing ping हो या कोई भी हो, सबका सर्वनाश और विनाश हो जाएगा, जिस तरह हिटलर ने खुद को गोली मारी थी। इसीलिए मेरे विश्व के सारे महान लोग समझाओ इन गद्दारों को जो दूसरे का चीज हड़पना चाहते हैं, क्योंकि विनाश सर्वनाश पूरी पृथ्वी का होगा। इसीलिए फकीर योगी वीरेंद्र योगी हाथ जोड़ के दुनिया के सारे राजनेताओं से विनती करता है कि सत्यमेव जयते। सत्य यही है कि अपनी परिधि में, अपने देश की जो आपकी सीमाएँ हैं उसमें सुरक्षित रहिए, पूरी शक्ति का इस्तेमाल करिए, रोटी कपड़ा मकान और वैज्ञानिक अनुसंधानों से जीवन को सुरक्षित करिए। इस तरह के कोरोना वायरस फैला के दुनिया को मत मारिए। और इससे भी संतोष नहीं हो तो जितने भी एटॉमिक हथियार हैं इससे दुनिया का विनाश करने की कोशिश मत करिए। ये कुबुद्धि, ये कुविचार अगर xi jing ping तुम्हारे दिमाग में है तो याद रखना, ये विनाशकारी विचार तुम्हारा सर्वनाश कर देगा। जब दुनिया की सारी शक्तियां मिलेंगी, मेरा प्यारा दोस्त Donald Trump, Narendra Modi ji, Japan, Korea, जितने भी उससे परेशान हैं, ऑस्ट्रेलिया, सभी एक साथ मिलेंगे। xi jing ping मारोगे तुम ज़रूर, लेकिन मरोगे तुम ही, सर्वनाश तुम्हारा ही होगा। कोई भी दुनिया के सारी ताकतों का अकेला सामना नहीं कर सकता। हिटलर यही किया था, एडोल्फ हिटलर। सेवन फ्रंट्स पर उसने लड़ाई लड़ी थी और रूस की सेना जर्मनी में जाके घर में घुस घुस के सबों का सर्वनाश किया था। xi jing ping, तुम महामूर्ख है, लेकिन वहाँ के लोग हमारे भाई बहन हैं। सारे चीनी हमारे बहन और भाइयों हैं। उन पर थोड़ा तरस खाओ और शांति का समाधान शांतिपूर्ण ढंग से करो। सीमाएँ सुरक्षित रहेंगी, पहाड़ियाँ हैं, लेकिन लोभ लालच में पड़ के क्रोध की अग्नि में जलोगे और सबको जलाओगे। सावधान कर देता हूँ, शांति से जियो, सत्यमेव जयते।